जो ये रुष्टा क्या कहलाता है मैं सबसे पहले कायरव का नाम सुनकर जो आपके दिमाग में आया था अब वही कार्तिक के दिमाग में भी आने वाला है जब कार्तिक पहली बार अपने बेटे कायरव का नाम सुनेगा तो उसे ये नाम सुनते ही कायरव की याद आएगी कायरव का मतलब कार्तिक और नायरा इन दोनों की जोड़ी को ही इनके फैंस ने कायरव का नाम दिया था तो उसका नाम भी हम कायरव ही रखते अब कारतिक पिलहाल तो इस बात से अंजान होगा कि ये उन्हीं का बेटा है मगर जल्द जब कारतिक के सामने ये सचाएगा तो कायरव के साथ कारतिक का ये अंजान सा रिष्टा बहुत पक्का हो जाएगा बाप बेटी की ये जोड़ी क्या नायरा को एहसास दला पाएगी क्या उसके घर वापस जाना चाहिए क्या कारतिक को नायरा माफ कर पाएगी कायरव के लिए ये सब को जानने के लिए इंतसार किजिए नेक्स्ट अपडेट का सब्सक्राइब किजिया अमारा चानल, TOP NEWS चास्ट वे यू, TOP NEWS के रपोर्ट